आज के क्लास में हम लोग देखेंगे एपी एंड जीपी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और लगातार यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है। तो बने रहिएगा क्लास के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika. तो आइए शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। सबसे पहले हम लोग एपी और जीपी के बारे में जानते हैं, इसके बेसिक फार्मूला को देखते हैं, फिर उसके बाद उन क्वेश्चंस को देखेंगे जो पीछे के एग्जाम में पूछे गए हैं और साथ ही साथ जिनके आगे के एग्जाम में आने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। इसका जो पीडीएफ है वो अभी आपको मिल जाता है Maths Vatika टेलीग्राम के ऊपर, तो सभी लोग टेलीग्राम को भी जरूर ज्वाइन करिएगा और वहाँ से क्लास के जस्ट बाद जो है इसका पीडीएफ जरूर निकालिएगा। देखिएगा, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन यानी कि समानांतर श्रेणी हम लोग किसको बोलते हैं। संख्याओं के समूह को श्रेणी बोला जाता है, पहली बात। अब कोई भी श्रेणी समानांतर श्रेणी में तब होगा जब उसके पदों के बीच का जो डिफरेंस है, अंतर है, वह एक समान होगा। जैसे यहाँ पे हम एक सीरीज लिख रहे हैं, दस हो गया पहला पद, उसके बाद अगला तेरह लिखिए, फिर सोलह है, फिर उन्नीस है, और इसी प्रकार से यह सीरीज आगे भी आपका चल रहा है। अब इस सीरीज को गौर से देखिए, यहाँ पे देखिए पहला पद क्या है, आप बोलोगे सर पहला पद दस है, दूसरा पद क्या है तेरह है, तीसरा पद क्या है सोलह है, यानी दूसरा पद पहला से तीन ज़्यादा, तीसरा पद दूसरा से तीन ज़्यादा, चौथा पद तीसरा से तीन ज़्यादा, यानी लगातार पदों के बीच में एक समान अंतर है, तो यह कहलाएगा समानांतर श्रेणी। यह जो श्रेणी है वह किसमें है, समानांतर श्रेणी। एक समान अंतर रहने पर श्रेणी किसमें कहलाता है, समानांतर श्रेणी में। अंतर आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, अंतर आपका नेगेटिव भी हो सकता है, पॉइंट के रूप में भी अंतर आपका आ सकता है। जैसे टेन है तो टेन पॉइंट फाइव हो जाएगा, उसके बाद इलेवन, इलेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा, उसके बाद ट्वेल्व। इस तरीके से हमें सिर्फ क्या देखना है कि अगर पदों के बीच का जो डिफरेंस है, यानी प्रत्येक अगला पद पिछले पद से, प्रत्येक अगला और पिछला पद का जो डिफरेंस है वो हर जगह अगर हमें समान मिलता है तो वह श्रेणी कहलाता है समांतर श्रेणी में। क्लियर? चलिए, अब कोई भी श्रेणी समानांतर श्रेणी में होगा, उस केस में क्या होगा कि उसका जो पहला टर्म होगा, जो पहला पद होगा, उसको हम लोग ए से डिनोट करते हैं। तो आगे से जब भी हम ए लिखे तो आप समझ जाइए कि पहले पद को डिनोट किया गया है। ऐसे हम क्या डिनोट करते हैं, किसी भी श्रेणी के पहले पद को। आगे चलिए, अब इसके पदों में जो अंतर है ना, उसको हम लोग डी से दर्शाते हैं। डी फॉर क्या होता है, डिफरेंस, हिंदी में इसको बोलते हैं सार्व अंतर। तो डी से हम क्या दर्शाएंगे, पदों के अंतर को। तो यहाँ बताइए कि पदों में अंतर कितना का है, तो अगले पद में से पिछला पद घटा के निकाल लीजिए, तेरह में से दस घटाइए कितना का, तीन का। वैसे देख के आपको पता चल जाएगा कि पदों में अंतर कितना का है। अच्छा, कोई जरूरी नहीं है कि हमेशा पदों में अंतर पॉजिटिव ही हो, पदों का जो अंतर होगा वो नेगेटिव भी हो सकता है, आगे क्वेश्चन में मिलेगा, ठीक है, नेगेटिव भी हो सकता है, पॉइंट में भी हो सकता है, रूट के फॉर्म में भी हो सकता है। तो यहाँ पहला पद हमें ए मिला और डिफरेंस कितना का मिल रहा है, डी का मिल रहा है। अगर हमें कोई समानांतर श्रेणी बनाना पड़ जाए तो हम किस तरीके से बनाएंगे, तो पहला पद हम लेंगे ए, ठीक है। अगला पद अब क्या करेंगे, इसमें डिफरेंस जोड़ेंगे, तो ए प्लस डी। अगला पद क्या होगा, इसमें डिफरेंस को दो बार जोड़िए, यानी ए प्लस टू डी। देखिए अंतर चल रहा है कितना का, यह वैल्यू जो है इससे डी ज़्यादा है, यह वैल्यू जो है इससे डी ज़्यादा है, क्योंकि इसमें डी जोड़ेंगे तो दो बार डी आ जाएगा। अगला क्या हो जाएगा? ए प्लस थ्री डी फिर अगला क्या होगा आपका? ए प्लस फोर डी यानी खुद से कभी बनाना पड़ जाए सीरीज़ तो हम कुछ इसी प्रकार से यहाँ पे सीरीज़ बनाएँगे, समानांतर श्रेणी बनाएँगे। अब यहाँ गौर से देखिए, इसी से आपका एक फॉर्मूला बन गया है। क्या फॉर्मूला बना है? पहले इसको देखिए। देखिए, पहला पद क्या है? ए है। दूसरा पद क्या है? ए प्लस डी है। तीसरा पद क्या है? ए प्लस टू डी है। देखिए, तीसरा पद तो ए प्लस टू डी। चौथा पद देखिए क्या है? ए प्लस थ्री डी है। पांचवा पद क्या है? ए प्लस फोर डी है। यानी अगर गौर से देखिएगा तो पता चलेगा दूसरा पद तो ए प्लस डी, तीसरा पद ए प्लस टू डी, यानी तीसरा पद है तो टू डी आया, चौथा पद है तो थ्री डी आया। तो कहने का यह मतलब है कि जो भी पद निकालना होगा, जैसे दसवां पद तो क्या होगा? ए प्लस नाइन डी हो जाएगा। ग्यारहवां पद है तो क्या क्या होगा? ए प्लस आपका दस डी हो जाएगा। देख पा रहे होंगे, दूसरा पद ए प्लस डी, तीसरा पद ए प्लस टू डी है। तो यहाँ से क्या फॉर्मूला बना कि जब भी आपको समानांतर श्रेणी के अंदर एनवा टर्म निकालना हो, एनवा टर्म कहने का मतलब कि आपका दसवां हो सकता है, बीसवां हो सकता है, पचासवां हो सकता है, सौवां टर्म होता हो सकता है, कोई भी टर्म आपको निकालना हो, आपका मन कर जाए कि हमें पचासवां पद इसमें बता पता करना है कि क्या है, तो कोई भी टर्म निकालना हो तो आप यहाँ पे एक फॉर्मूला लगा लीजिएगा। फॉर्मूला क्या है? A plus N minus one, यानी जो भी टर्म निकालना चाहते हैं उसमें से एक घटाइए। जैसे तीसरा टर्म तो तीन माइनस एक दो, चौथा टर्म तो चार माइनस एक तीन। तो जो भी पद निकालना चाहते हैं उसमें से एक घटाइए और इसमें गुना करिए कितना से, डिफरेंस से। तो यही आपका एक फॉर्मूला बन जाता है और बहुत ही यूजफुल फॉर्मूला है, इसका बहुत ज़्यादा हम लोग यूज करते हैं। जब भी एनवा टर्म निकालना होगा तो क्या करेंगे, A plus N minus one into D. जैसे चौथा term A plus three D हो जाएगा, देख लीजिए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चौथा टर्म क्या है, ए प्लस थ्री डी। कहने का मतलब पहले पद में तीन गुना डिफरेंस से गुना करेंगे तो चौथा पद निकल जाएगा, पहले पद में पांच गुना डी से गुना करेंगे तो छठा पद आपका निकल जाएगा। तो एनवा टर्म जब भी निकालना होगा तो हम फॉर्मूला क्या लगाएंगे, A plus N minus one into D. जैसे इसमें अगर हम आपसे कहें कि इस श्रेणी का हमें बता दीजिए, हमें क्या बता दीजिए कि पचासवां पद क्या होगा, कौन सा पद बताना है, पचासवां पद बताना है। अच्छा एक बात बताइए कि आपको चाहिए इस श्रेणी का पचासवां पद, तो पहला पद क्या है, ए, तो सबसे पहले ए लिखिए, तो ए के जगह रखेंगे हम दस और प्लस पचासवां पद निकालना है ना, तो एन के जगह क्या लेंगे, पचास, तो पचास माइनस एक कितना हो जाएगा, उनचास, और डी से गुना कर लीजिए, डी का वैल्यू यहाँ पे कितना है, दस तीन तेरह, तीन का अंतर चल रहा है तीन का, यानी ए प्लस उनचास डी, यही आपका पचासवां पद हो जाएगा। उनचास गुने तीन करेंगे कितना हो जाएगा, एक सौ सैंतालीस और दस एक सौ संतावन, इस श्रेणी का आपका पचासवां पद हो जाएगा। तो जब भी एनवा पद निकालना होगा तो हम लोग फॉर्मूला क्या लगाएंगे, A plus N minus one into D. अब आगे देख लीजिए, अब कभी कभी आपसे सम भी पूछ देता है कि सम ऑफ़ अगर एन टर्म यहाँ पे आपको निकालना हो, एन पदों का योग निकालना हो तो हम क्या करेंगे? जैसे मान लीजिए दस पद है, दसों का योग पूछ दे, बीस पद है, बीसों का योग पूछ दे, तीस पद है, तीसों का योग पूछ दे तो फॉर्मूला यहाँ पे लगाएँगे एन बाई टू, ठीक है? जितने पद का योग पूछेगा उसमें पहले हम भाग करेंगे दो से, एन क्या होगा? जितने पदों का योग हमसे पूछा जाएगा। जैसे इस श्रेणी में जितना भी पद होगा वही एन का मान होगा। तो एन बाई टू इंटू हम यहाँ पे लिखेंगे टू ए और plus n minus one into d. N minus one into क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। कहने का मतलब कि जब भी किसी श्रेणी के, जब भी किसी समानांतर श्रेणी के इन पदों का योग निकालना हो तो फॉर्मूला क्या लगाना है? N by two into two a plus n minus one into d. इस फॉर्मूला का हम लोग यूज़ करते हैं। या फिर अगर क्वेश्चन में ना आपको पता है पहला और अंतिम टर्म, तो उस केस में एन पदों का योग क्या होगा? एन पदों का योग होगा एन बाई टू। और अगर पहला पद पता है तो पहला पद को हम ए से दर्शा लेते हैं, और अंतिम पद पता है तो अंतिम पद को हम एल से दर्शा लेते हैं। एल फॉर क्या होता है? लास्ट। तो अगर कभी क्वेश्चन में जैसे यहाँ अंतिम पद पता नहीं है, अगर अंतिम पद पता हो तो हम करेंगे n by two into first plus last. यही चीज़ है, एन बाई टू इंटू क्या करेंगे? फर्स्ट प्लस लास्ट करेंगे, इससे आपका एन पदों का योग निकल जाएगा। तो दो फॉर्मूला समानांतर श्रेणी के अंदर आप देखें, एक तो एनवा टर्म अगर निकालना होगा तो a plus n minus one into d. अच्छा, कोई जरूरी नहीं कि हर बार एनवा टर्म निकालना हो, कभी कभी क्या करता है कि आपसे एनवा टर्म दे करके और डी का मान पूछ लेगा या एन का मान पूछ लेगा, कुछ भी कर सकता है। तो ये हमारा फॉर्मूला हो गया, इसके मदद से हम टी एन भी निकाल सकते हैं, इसके मदद से हम एन भी निकाल सकते हैं। क्लियर? योग पूछेगा तो यह फॉर्मूला। अब चलते हैं हम लोग आगे, हम लोग समानांतर माध्य भी देखेंगे, जब वहाँ क्वेश्चन आएगा तो देख लेंगे। फिलहाल आप इन दो फॉर्मूला को देखिए। अब बात करते हैं हम लोग ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन की, यानी गुणोत्तर श्रेणी की। अगर कोई श्रेणी इस प्रकार से है, जैसे देखिए यहाँ पे हम पहला पद लिखते हैं सात, उसके बाद अगला हो गया चौदह, उसके बाद अट्ठाईस हो गया, फिर आगे आपका छप्पन हो गया, फिर आपका एक सौ बारह हो गया। इस तरीके से अगर कोई श्रेणी आपका चल रहा है तो यह श्रेणी किसमें कहलाएगा? ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में, यानी कि जीपी में। ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन को ही हम लोग क्या कहते हैं? जीपी बोलते हैं, और अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन को ही हम लोग एपी बोलते हैं। जहां पे आपको गुणात्मक वृद्धि दिखे, समझिए कि वह किसमें है, वह आपका जीपी में है। देखिए यहाँ पे सात चौदह सात का अंतर, चौदह अट्ठाईस चौदह का अंतर, अट्ठाईस छप्पन अट्ठाईस का अंतर, यानी एक समान अंतर नहीं है। इस वजह से इसको हम लोग समानांतर श्रेणी में नहीं बोलेंगे। एक समान अंतर होता तभी तो समानांतर श्रेणी में बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, गौर से देखिए, दो गुना हो रहा है, सात दूना चौदह, दो गुना चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस दूना छप्पन, छप्पन दूना एक सौ बारह। तो दोगुना वृद्धि हो रहा है, गुणात्मक वृद्धि हो रहा है, मतलब यह जीपी में है। अब अगर यह जीपी में है तो इसका पहला पद यहाँ भी हम ए से डिनोट करेंगे तो ए कितना हो जाएगा आपका, ए का वैल्यू यहाँ सात हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे हम लोग डिफरेंस नहीं निकालते हैं, रेशियो निकालते हैं। रेशियो का मतलब होता है पिछला बार क्या कर रहे थे आप समांतर श्रेणी में? अगले पद में से पिछला पद घटा रहे थे। यहाँ रेशियो निकालना है, यानी अगले पद में पिछले पद से भाग करना है तो चौदह बट्टा सात कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। यानी जितना गुना का वृद्धि होता है ना, वही आर का मान होता है। आर का मतलब क्या होता है? रेशियो। इसको सार्व अनुपात बोलते हैं। तो अनुपात कैसे निकालते हैं? जैसे एक्स वाई का अनुपात निकालना है तो एक्स बट्टा वाई करेंगे। उसी तरह से यहाँ सार्व अनुपात निकालना है तो कैसे निकालेंगे? किसी भी अगले पद में पिछले पद से भाग करके देखिए, चौदह बट्टा सात दो, अट्ठाईस बट्टा चौदह दो, छप्पन बट्टा अट्ठाईस दो, यानी किसी भी अगले पद में पिछले पद से भाग करिएगा तो आपका सार्व अनुपात निकल जाएगा, यानी रेशियो निकल जाएगा। तो जीपी में हमें आवश्यकता किसकी होती है? एक तो ए का, उसके बाद आर का, ठीक है? एक तो ए का आवश्यकता होता है, दूसरा क्या होता है? आर का। अब यहाँ पे टी एन निकालने का क्या फॉर्मूला होगा देखिएगा। एनवा टर्म निकालने का फॉर्मूला क्या होगा? इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। जब भी एनवा पद निकालना होगा, किसकी बात कर रहे हैं? जीपी की बात कर रहे हैं। तो यहाँ हम लोग लिखते हैं ए इंटू सबसे पहले ए यानी कि पहला पद, उसके बाद जितना गुना का वृद्धि हो रहा है उसको लिखिए। जैसे दो गुना, कोई ज़रूरी नहीं कि हर बार दो गुना, एक बट्टा दो गुना का भी वृद्धि हो सकता है, एक बट्टा चार गुना का भी वृद्धि हो सकता है। तो उसके बाद आर लिखना है और इसका पावर हमें करना है n minus one, A into R to the power n minus one, इससे क्या निकलेगा? किसी भी गुणोत्तर श्रेणी का एनवा पद। जब भी एनवा पद निकालना होगा तो क्या फॉर्मूला लगाएँगे? A into R to the power n minus one. जहाँ ए के स्थान पे पहला पद रखेंगे, आर के स्थान पर क्या रखेंगे हम लोग? सार्व अनुपात। और एन के स्थान पर जो भी पद हमें चाहिए, जैसे तीसरा पद चाहिए तो इनका वैल्यू तीन, पांचवा पद चाहिए तो इनका वैल्यू पाँच, दसवां पद चाहिए तो इनका वैल्यू दस हो जाएगा। जो पद आपको चाहिए इनका वैल्यू आपका वही हो जाएगा, उसको रखेंगे, यहाँ से आपका मान निकल जाएगा। जैसे मान लीजिए इस श्रेणी का हम चाहते हैं, देखिए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा पद, यह पांचवा पद है ना, पांचवा पद निकालना, तो हम क्या लिखेंगे? जीपी में है तो पहला पद पहले लिखेंगे तो सात, पहले पद के स्थान पर सात लिखिए, इंटू are के जगह, आर के जगह यहाँ पे क्या होगा? चौदह बट्टा सात तो दो, और हम क्या चाह रहे हैं? पांचवा पद निकालना तो एन, यहाँ पे एन के जगह पाँच तो पाँच माइनस चार कितना हो जाएगा, पाँच माइनस एक कितना होगा, चार, दो का पावर चार, सोलह, सोलह सत्ते कितना हो गया, एक सौ बारह। कहने का मतलब ए के स्थान पर हम सात रखे, इंटू are के स्थान पर सार्व अंतर दो का है तो दो लिखे, पांचवा पद चार है तो एन का मान पाँच, तो पाँच माइनस एक चार हो जाएगा, दो का पावर चार सोलह, सोलह सत्ते कितना हो गया, एक सौ बारह। तो जीपी में जब भी एनवा पद निकालना होगा तो A into R to the power n minus one आपको यहाँ पे फॉर्मूला लगा लेना है। अच्छा, मान लीजिए कि कभी जीपी में योग निकालना पड़ जाए, क्या पड़ जाए, अगर जीपी के अंदर हमें, यह आपका एपी का है ना, जीपी के अंदर अगर योग निकालना पड़ जाए, हम लोग बात किसका कर रहे हैं अभी, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन का, तो यहाँ पे अगर सम ऑफ एन टर्म निकालना पड़ जाए तो क्या करेंगे, फॉर्मूला यहाँ लगाएँगे A into one minus R to the power n बट्टा वन माइनस are, या तो इसका उपयोग करना है या फिर यहाँ देख लीजिए, या फिर हम किसका उपयोग करेंगे, या फिर इस फॉर्मूला को हम ऐसे लिख सकते हैं A into R to the power n minus one और बट्टा आर माइनस वन. अब यह डिपेंड करता है किस बात पर, यह डिपेंड करता है कि अगर आर का मान, यहाँ देखिए, अगर आर का मान एक से ज़्यादा हो, एक से ज़्यादा हो तो यह फॉर्मूला लगाइएगा। इससे लाभ क्या मिलेगा? जो मान है वह पॉजिटिव आएगा। आर का मान अगर एक से ज़्यादा हो तो एक तो घटाना है ना तो एक से ज़्यादा हो तो पहले आर लिखिएगा, बाद में एक लिखिएगा। और अगर आर का जो मान है वो एक से कम हो, जैसे एक बट्टा दो, एक बट्टा तीन, एक बट्टा चार, इस तरीके से हो तो आर को क्या करना है, एक में से घटा लेना है। इसका उपयोग तब करना है जब आर का वैल्यू एक से बड़ा हो, यानी दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इस प्रकार से हो तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग आर का वैल्यू अगर दो, तीन, चार, पाँच तो इस फॉर्मूला का उपयोग कर लेंगे। और अगर आर का मान जो है एक बट्टा दो, एक बट्टा तीन, एक बट्टा चार, इस तरीके से एक से छोटा है तो हम इस वाले फॉर्मूला का उपयोग कर लेंगे। और एक चीज़ और यहाँ पे निकालना होता है सम ऑफ़ इनफाइनाइट, अनंत पदों का योग। तो अगर अनंत पदों का योग निकालना होगा तो फॉर्मूला हम लोग लगाते हैं ए बट्टा वन माइनस आर. ए का मतलब पहला पद, एक का तो मतलब समझ रहे हैं, आर के स्थान पे क्या लिखना है, जो सार्व अंतर आपका निकल के आएगा उसको लिखना है। क्लियर? चलिए तो अब आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। हमें मुख्य रूप से जो ध्यान देना है वह क्या था, इसी दोनों पे। जब भी आपसे समानांतर श्रेणी के अंदर एनवा पद पूछे, A plus N minus one into D करना है, और गुणोत्तर श्रेणी के अंदर एनवा टर्म पूछे, A into R to the power N minus one करना है। आइए क्वेश्चंस के ऊपर आते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, समानांतर श्रेणी तीन आठ तेरह अट्ठारह तेईस का पचासवां पद क्या होगा। हमें क्या बताना है, पचासवां पद। सबसे पहले देखिए आराम से बनाते हैं इस क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है, आप बताइए पहला पद क्या होगा। सर पहला पद को हम ऐसे डिनोट करते हैं, पहला पद यहाँ पे तीन हो जाएगा। डिफरेंस कितना का है, डिफरेंस पदों में अंतर कैसे निकालेंगे, अगले पद में से पिछले पद को घटा करके, तो आठ माइनस तीन कितना होगा, पाँच, देख के पता चल जाएगा। हमें क्या बताना है, एनवा पद, तो एन का वैल्यू क्या हो जाएगा, एनवा पद बताना है तो एन का वैल्यू आपका हो जाएगा पचास। ठीक है, सवाल हमें क्या है, पचासवां पद क्या होगा। आप बताइए कि टी एन का फॉर्मूला क्या होता है एनवा टर्म निकालने का, sir A plus N minus one into D, यही तो होता है, तो लगाइए। हमें क्या चाहिए इस बार, पचासवां पद यानी टी पचास का वैल्यू चाहिए। टी पचास मतलब पचासवां पद, पचासवें नंबर पर कौन सा है, जैसे पहले नंबर पर तीन है, दूसरे पर आठ है, तीसरे पर तेरह है, उसी तरह से पचासवें स्थान पर कौन सा नंबर है, यही तो निकालना है। तो सबसे पहले ए लिखिए, तो ए के जगह तीन और प्लस एन माइनस वन, तो एन का मान है पचास, तो पचास माइनस एक क्या होगा, उनचास इंटू डी, डी के स्थान पर क्या रखेंगे, तो डिफरेंस यहाँ पे पाँच का है तो पाँच। आप बताइए उनचास गुने पाँच कितना हो जाएगा, पचास पंचे ढाई सौ होता है तो ढाई सौ में से पाँच कम यानी दो सौ पैंतालीस, और दो सौ पैंतालीस में तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, दो सौ अड़तालीस। तो यह जो वैल्यू आ गया आपका दो सौ अड़तालीस आ गया, और यही आपके क्वेश्चन का क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। दो सौ अड़तालीस यानी कि विकल्प बी यहाँ पे राइट आंसर बन रहा है।
तो समानांतर श्रेणी है, पचासवां पद पूछ रहा है तो हम सीधे करेंगे ए प्लस उनचास डी तो ए के जगह तीन और प्लस उनचास और डी का मान पाँच। बस इतना कैलकुलेशन आपका होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं करना है। पचासवां पद ए प्लस उनचास डी, चौथा पद यानी ए प्लस थ्री डी, दसवां पद यानी ए प्लस नौ डी, जो भी पद निकालना होगा एक घटा लीजिएगा। साठवां पद ए प्लस उनसठ डी, जो भी पद निकालना होगा एक घटा करके डी से गुना, ठीक है। साठवां पद तो ए प्लस उनसठ डी, निना सौवां पद तो ए प्लस निन्यानवे डी, क्लियर। चलिए तो इस तरीके से आप इस पहले क्वेश्चन का आंसर निकाले हैं विकल्प बी। आगे देखिए, उस समांतर श्रेणी का नौवां पद ज्ञात कीजिए। हमें क्या बताना है इस बार? नौवां पद। तो नौवां पद क्या होगा? ए प्लस आठ डी होगा। नौवां पद क्या होगा सर? नौवां पद हो जाएगा ए प्लस आठ डी। आप बोलोगे कैसे सर? इसलिए होगा क्योंकि आप क्या लिखते हैं, आप लिखते हैं A plus N minus one into D, A plus N minus one into D, यही तो लिखते हैं। तो नौवां पद निकालना है तो एन के जगह क्या रखिएगा? नौ ही रखिएगा। तो नौ माइनस एक कितना होगा? आठ, यानी ए प्लस आठ डी का मान निकालना है। तो ए प्लस आठ डी का मान निकालिए। तो ए का मान बताइए क्या है? श्रेणी में पहला पद कितना दे रखा है? पाँच, तो ए का मान पाँच हो जाएगा। आठ को अपने जगह पे रहने दीजिए। डिफरेंस कितना दिया है? अंतर चार का, आठ चौके बत्तीस और पाँच कितना? आंसर हमारा हो गया सैंतीस। इस बार क्वेश्चन में क्या था? इस बार क्वेश्चन में पहला पद दिया है कितना? पाँच, अंतर दिया है चार। नौवां पद पूछा है तो ए प्लस आठ डी, दसवां पद पूछता तो ए प्लस नौ डी कर लेते। बस कुछ नहीं करना है, सीधे हम लोग अपने आंसर तक आ जाएंगे। अगला देख लीजिए सवाल नंबर तीन, एक समानांतर श्रेणी का दसवां पद बताइए। आप इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। सर दसवां पद पूछा है ना, तो दसवां पद हो जाएगा ए प्लस नाइन डी। क्या होगा? ए प्लस नाइन डी हो जाएगा। तो सबसे पहले ए बताइए, तो पहला पद तो रूट दो हो जाएगा, पहला पद में कोई दिक्कत नहीं। नाइन और डी के स्थान पर क्या रखेंगे? डिफरेंस बताइए। डिफरेंस कैसे निकालिएगा? क्या यहाँ डिफरेंस निकालने में दिक्कत होगी? कोई दिक्कत नहीं होगा। अगले पद में से पिछला पद घटाइए, तो तीन रूट दो में से रूट दो घटाएंगे तो क्या हो जाएगा? दो रूट दो हो जाएगा। अगर दिक्कत हो तो फिर आगे से कर लीजिए। तीसरा में से दूसरा घटा के देख लीजिए, पाँच रूट दो में से तीन रूट दो घटाइए दो रूट दो, सात रूट दो में से पाँच रूट दो घटाइए दो रूट दो, यानी डिफरेंस क्या होता है? अगला पद माइनस पिछला पद। यहाँ हमें दसवां पद बताना है, यानी ए प्लस नाइन डी करेंगे। ए यानी कि श्रेणी का पहला पद नौ गुने दो रूट दो, अब यह कितना होगा? नौ दूना अट्ठारह रूट दो में रूट दो जोड़ेंगे उन्नीस रूट दो होगा। तो आंसर आपके क्वेश्चन का उन्नीस रूट दो। फिर नौ दूना अट्ठारह रूट दो में जब रूट दो जोड़िएगा तो अट्ठारह बार रूट दो इधर है और एक रूट रूट दो यहाँ है, अट्ठारह और एक कितना हो जाएगा? उन्नीस रूट दो। यही आपका आंसर हो जाएगा। उन्नीस रूट दो कौन से ऑप्शन में है? विकल्प डी में। आगे चलिए, अब इस सवाल को देखिए, सवाल नंबर चार को। इसको हम लोग दो तरीके से बनाएंगे। समानांतर श्रेणी का क्वेश्चन है, समानांतर वाले फॉर्मूला का भी उपयोग करेंगे और एक और ट्रिक भी यहाँ पे हम आपको बताएंगे और बहुत इंपॉर्टेंट और रिपीटेड सवाल है। बोला है एक हज़ार और तीन हज़ार के बीच ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जो सात से पूर्णतः विभाज्य तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हमें रेंज दे रखा है। रेंज क्या है? एक हज़ार से लेकर के कहाँ तक? एक हज़ार और तीन हज़ार के बीच। ध्यान रखिएगा, एक हज़ार और तीन हज़ार के बीच। तो बीच कहने का मतलब क्या होता है कि जो वैल्यू हमें लेना है वह एक हज़ार से बड़ा होना चाहिए और तीन हज़ार से छोटा। हमें एक हज़ार को चेक नहीं करना है। जैसे हम आपसे कहें कि दस और पंद्रह के बीच तो दस और पंद्रह के बीच का नंबर ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह है, न कि दस और पंद्रह। दस और पंद्रह के बीच के बीच में दस और पंद्रह नहीं आता है। दस और पंद्रह कब आएगा? जब दस से लेकर के पंद्रह तक हम बोलेंगे। तो मैथमेटिक्स में थोड़ा भाषा का आपको ध्यान रखना होता है। तो यहाँ बोला है कि एक हज़ार और तीन हज़ार के बीच, यानी कि एक हज़ार एक से लेकर के उनतीस सौ निन्यानवे तक, ठीक है? कोई बात नहीं, रेंज समझ में आ रहा है। ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जो सात से विभाज्य है? तो हम क्या करेंगे कि इसमें पहला संख्या पता करेंगे जो सात से विभाज्य होगा और उसको दर्शाएँगे ए से। तो आप बताओ कि एक हज़ार और तीन हज़ार के बीच में पहला संख्या जो सात से कटेगा तो सात से भाग देके चेक करिए। सात एकम सात, तीन बचेगा तीस, सात चौके अट्ठाईस, दो बचेगा बीस, सात दूना चौदह, देखिए यहाँ पे सात एकम सात, तीन बचा ना तीस, सात चौके अट्ठाईस, दो बचा बीस, अब बीस में सात से भाग करना है, सात या इक्कीस, एक और रहता तो सात से भाग लग जाता, तो इसमें एक और जोड़ दीजिए, यानी एक हज़ार एक पहला नंबर है जो सात से कटेगा। देखिए एक हज़ार में जब हम सात से भाग किए तो क्या हो रहा था हमारा, जब एक हज़ार में सात से भाग किए तो सात चौके अट्ठाईस, सात एकम सात, तीन बचा तीस, सात चौके अट्ठाईस, दो बचा बीस, यहाँ बीस आ रहा था। अब सात से कटने के लिए हमें कम से कम कितना चाहिए, बीस तो सात से कटेगा नहीं, कम से कम इक्कीस चाहिए, तो इक्कीस के लिए एक जोड़ना पड़ेगा तो एक हज़ार एक आ गया। अब आगे चलिए, आखिरी नंबर बताइए, तो आखिरी नंबर को किससे दर्शाइएगा आप? टीएन से दर्शाइए, एनवा पद, आखिरी पद को हम टीएन से दर्शा लेते हैं, ठीक है। एन का मतलब अलग होता है और टीएन का मतलब अलग होता है। टीएन का मतलब एंथ टर्म होता है और एन का मतलब होता है कि नंबर ऑफ टर्म, ठीक है। तो अंतिम पद बताइए क्या होगा, अंतिम पद कौन लेना है, जो सात से कटे। भाई जब आप सात से कटने वाला संख्या निकालने चले हैं तो पहला पद भी वही होगा जो सात से कटेगा और अंतिम पद भी होगा जो सात से कटेगा। तो इसमें देख लीजिए अंतिम कौन होगा, सात चौके अट्ठाईस, दो बचेगा बीस, सात दूना चौदह, छह बचेगा साठ, सात अठे छप्पन, छप्पन तक कट रहा है, यानी इसमें से चार कम कर लीजिए तो उनतीस सौ छियानवे ऐसा नंबर है जो कि आपका चार से, जो कि आपका सात से कट जाएगा। सात से भाग करके देखिए, सात चौके अट्ठाईस, एक उन्नीस, सात दूना चौदह, पाँच सात अठे छप्पन। तो यही यहाँ पे देखिए तीन हजार में इस बात को भी समझ लीजिए, ऐसा ना हो कि इसमें दिक्कत हो जाए। सात से भाग किए इसमें हम, सात से भाग किए तो सात चौके कितना आ गया अट्ठाईस, हमारे पास अभी दो बच रहा है, जीरो आएगा बीस, सात दूना चौदह, कितना आ रहा है हमारे पास छः आ रहा है, जीरो लेंगे तो साठ, सात अठे कितना हो जाएगा? छप्पन। शेष क्या बच रहा है? चार। यानी इसमें से अगर आप चार हटा लेते हैं, तीन हज़ार में तो कुछ जोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि कुछ जोड़िएगा तो इस रेंज के बाहर हो जाएगा। जो भी करना है घटाना है तो तीन हज़ार में से अगर आप चार घटा लेते हैं, जो शेष बच रहा है उसको घटा लेते हैं तो वैल्यू सात से कट जाएगा। तो इस वजह से इसमें चार घटाएँ। और जब यहाँ सात से भाग कर रहे थे तो यहाँ पे क्या आ रहा था? जब यहाँ पे सात से हम लोग भाग कर रहे थे एक हज़ार में पहले वाले नंबर में, देखिए अच्छे से इसको हम लोग समझेंगे, ट्रिक भी बताएँगे। सात एकम सात हो रहा था यहाँ पे तीन, तीस, सात चौके अट्ठाईस, दो, बीस, अब इधर आ रहा है सात दूना चौदह, क्या आ रहा था शेष? छः। अब सोचिए कि अगर इसमें से घटाना होता तो एक हज़ार में से छः घटा लेते, लेकिन घटाना नहीं है क्योंकि एक हज़ार के आगे जाना है। तो छः के बाद ऐसा कौन सा नंबर है जो सात से कट जाएगा? तो वह सात ही है। मतलब सिर्फ़ इसमें एक जोड़ने पर ऐसा नंबर मिलेगा जो सात से कटेगा, तो इस वजह से डायरेक्ट हम एक जोड़ लिए। क्लियर हो रहा है? तो पहला पद जो सात से कटेगा वह कौन है? एक हज़ार एक और अंतिम पद उनतीस सौ छियानवे। हमें क्या बताना है? ऐसा कितना संख्या है यानी एन का मान, और डिफरेंस पता है सात से कटने वाला यानी डिफरेंस सात का चलेगा। हमें इस क्वेश्चन में एन का वैल्यू बताना है। बताइए, फॉर्मूला लगाइए। क्या होता है आपका फॉर्मूला? सर फॉर्मूला होता है एनवा टर्म निकालने का टी एन बराबर A plus N minus one into D. यही फॉर्मूला तो लगाते हैं, तो लगाइए। एनवा पद तो पता है, अंतिम पद क्या है? उनतीस सौ छियानवे। तो यहाँ रखिए उनतीस सौ छियानवे बराबर ए का मान क्या है? पहला पद एक हज़ार एक प्लस एन माइनस वन, तो एन माइनस वन, एन का तो मान पता ही नहीं है, हमें यही तो बताना है कितनी संख्याएँ हैं। और डी के जगह क्या लेंगे? जितना से कटने वाला संख्या पूछे ना, डी का मान तो वही होगा, सात से कटने वाला संख्या पूछा है तो डी का मान सात होगा। सोल्व करिए। अब एक चीज देखिए कि एक हज़ार एक इधर आके उनतीस सौ छियानवे में से घटेगा, हाँ सर घट जाएगा तो घटाइए, प्लस में इधर आएगा तो माइनस, तो छः में से एक घटाएँगे कितना हो जाएगा? पाँच, जीरो जीरो है तो दोनों नौ को आप वैसे ही लिख दीजिए और दो में से एक घटाएँगे क्या हो जाएगा? एक, उन्नीस सौ पंचानवे। अच्छा सात इधर गुना में इधर आएगा तो क्या होगा? सात भाग में, यह वैल्यू किसका होगा? एन माइनस वन का। कुछ स्टेप यहाँ यहाँ पे हम गोल कर दिए, समझिएगा। इसको अगर हम इसमें से घटा लेंगे यह वैल्यू आएगा, और यह वैल्यू किसका होगा? एन माइनस वन गुने सात, तो सात गुना में इधर आएगा तो भाग में। अब सात से भाग करिए, सात से भाग करेंगे, देखिए सात दूना चौदह क्या बचेगा? पाँच, उनसठ, सात अठे छप्पन, तीन बचेगा सात पंचे पैंतीस, दो सौ पचासी बराबर क्या है? एन माइनस वन, तो एन का मान बता दीजिए क्या हो जाएगा? दो सौ छियासी। तो एन का वैल्यू यहाँ पे आपका दो सौ छियासी आ गया, विकल्प सी आपके क्वेश्चन का आंसर हो गया। तो यह बेसिक तरीका है। अब डायरेक्ट हम इसको कैसे करेंगे देख लीजिए। पहला पद पता है एक हज़ार एक, अंतिम पद पता है उनतीस सौ छियानवे। तो हम क्या करेंगे कि अंतिम पद लिखेंगे सबसे पहले, यानी उनतीस सौ छियानवे। सबसे पहले क्या लिखेंगे? लास्ट टर्म, माइनस क्या लिखेंगे? फर्स्ट टर्म। ठीक है, पहले क्या लिखना है? लास्ट टर्म, उसके बाद फर्स्ट टर्म, नीचे लिखना है डिफरेंस, सात का डिफरेंस प्लस वन। यह आपका ट्रिक है।
जब भी कोई नंबर काउंट करना हो तो लिखना है लास्ट माइनस फ़र्स्ट बट्टा डिफरेंस प्लस वन। जब आप इसमें से इसको घटाते हैं तो कितना आ जाता है? सर जब हम इसमें से इसको घटाते हैं तो वैल्यू हमारा आ जाता है छः माइनस एक पाँच नौ नौ दो माइनस एक एक, इतना बट्टा सात प्लस वन को अपने जगह रहने दीजिए। सात से इसको काटे हैं अभी जस्ट कितने बार में कटा है? सात से इसको काटे हैं तो सात दूना चौदह, पाँच सात आठ छप्पन, तीन सात पंचे पैंतीस, दो सौ पचासी प्लस एक कितना आ गया? दो सौ छियासी। तो एक तरीका यह भी है, इस तरीके से भी आप ऐसे क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। यह तरीका क्या है? लास्ट माइनस फ़र्स्ट बट्टा डिफरेंस प्लस वन। जब भी काउंट करना हो कि कुल कितने पद हैं, फॉर्मूला क्या लगाएँगे? लास्ट माइनस फ़र्स्ट बट्टा डिफरेंस प्लस वन। सात से कटने वाला तो डिफरेंस सात का, नौ से कटने वाला तो डिफरेंस नौ का, ग्यारह से कटने वाला तो डिफरेंस ग्यारह का, जितना से कटने वाला बोले डिफरेंस उतना का हो जाएगा। क्लियर? चलिए, जितना से कटने वाला बोल दे डिफरेंस आपका क्या होगा? उतना का ही हो जाएगा। आगे बढ़िए, अगले क्वेश्चन में आइए। बोला है तीन अंकों की ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जो आठ से विभाज्य है? तीन अंकों की ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जो आठ से विभाज्य है? तो हम क्या करेंगे, हम पहला पहला संख्या निकालेंगे जो आठ से विभाज्य है। तो आठ से विभाज्य पहला संख्या बताइए। सर तीन अंक का सबसे छोटा संख्या सौ है। सौ में आठ से भाग करिए ना, आठ एक आठ दो बचेगा, बीस आठ दूना सोलह। यहाँ पे क्या बच रहा है? चार बच रहा है ना, चार और होता तभी तो आठ से कटता है, यानी कि एक सौ चार हो जाएगा आठ से कटने वाला पहला संख्या। कैसे पता चला? जब हम इसमें आठ से भाग किए तो आठ एकम आठ दो आ रहा है बीस। अब बीस आठ को काटिए बीस के अगले नंबर से तो चौबीस में कटेगा, आठ तिरिक चौबीस, यानी चार और होना चाहिए तो एक सौ चार पहला पद हो गया। अंतिम पद बताइए, तीन अंक का बताना है तो तीन अंक का सबसे बड़ा नंबर कौन है? तीन अंक का सबसे बड़ा नौ नंबर नौ सौ निन्यानवे है। हमें क्या बताना है? आठ से कटने वाला। तो आठ से कटने वाला देखिए तो आठ से भाग करिए, आठ एक आठ, क्या बचेगा यहाँ पे? एक उन्नीस, आठ दूना सोलह, तीन उनचालीस, आठ चौके बत्तीस, यहाँ सात बच रहा है तो सात माइनस कर लीजिए, यानी कि नौ सौ बिरानवे आखिर का नंबर होगा जो कि आपका आठ से कटेगा। ठीक है, चलिए हम क्या किए, सवाल है तीन अंकों की कितनी संख्या है, तो तीन अंक का संख्या यानी कि निन्यानवे, सॉरी तीन अंक का संख्या यानी कि सौ से लेकर के कहाँ तक, नौ सौ निन्यानवे तक, यही तो संख्या होगा तीन अंक का। तो सौ से लेकर के नौ सौ निन्यानवे तक में ऐसी कितनी संख्याएँ हैं जो आठ से विभाज्य है? तो हम सबसे पहले क्या निकालेंगे कि सौ से नौ सौ निन्यानवे तक में पहला नंबर कौन है जो आठ से कटेगा, वह ए का मान हो जाएगा। सौ तो नहीं कट रहा है आपका, सौ नहीं कट रहा है। अब सौ नहीं कट रहा है तो सौ में कितना जोड़ने के बाद कटेगा? तो जब हम आठ से इसमें भाग किए तो आठ एक आठ दो बीस, चार और रहता तो आठ तिरिक चौबीस, कितना जोड़ना है? तो अगला नंबर सोचना है ना। आगे चलिए, इससे देखिए कि इससे पहले का ऐसा कौन सा नंबर है जो आठ से कटेगा। आठ से भाग किए, आठ एक आठ, एक बचा उन्नीस, आठ दूना सोलह, तीन बचा उनचालीस, और यहाँ आठ एक आठ, एक बचेगा उन्नीस, आठ दूना सोलह, तीन उनचालीस, आठ चौके बत्तीस, सात बच रहा है। तो सात बच रहा है तो सात को अगर इसमें से घटा लेंगे तो ऐसा नंबर मिलेगा जो आठ से कट रहा होगा। क्लियर?
अब पहला अंतिम मिल गया। अब बताइए कि हमें बताना है कितनी संख्या एन का मान, तो हम क्या करेंगे एन का मान निकालने के लिए सबसे पहले लिखेंगे लास्ट यानी कि नौ सौ बिरानवे माइनस फर्स्ट यानी कि एक सौ चार, और नीचे में क्या रहेगा डिफरेंस जो कि कितना का है आठ का, और इसके अलावा प्लस का वन। सोल्व करिए, बारह में से चार माइनस करेंगे आठ हो जाएगा। देखिए बारह में से चार, यह आठ है, आठ में से जीरो माइनस करेंगे आठ होगा, और यह आपका नौ में से एक माइनस करेंगे आठ, और साथ में आठ और प्लस वन। आठ से काटिए, इसको क्या वैल्यू आता है देख लीजिए। जब आठ से काटिएगा एक एक एक, एक सौ ग्यारह प्लस एक कितना हो जाएगा एक सौ बारह। तो आपके सवाल का जवाब यहाँ पे मिल रहा है एक सौ बारह। तो यह बेहतर तरीका है ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने का। या एपी वाला फॉर्मूला लगा करके यहाँ डिफरेंस कितना हो जाएगा, डिफरेंस यहाँ पे आठ का होगा, चूंकि हमें आठ से कटने वाला संख्या बताना है। 104 का कट रहा है आठ से, तो अगला नंबर 112 कटेगा, फिर अगला नंबर 120 कटेगा, यानी आठ आठ के डिफरेंस पे कटेगा। तो इस तरीके से हम लोग अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। आप चाहे तो पीछे जो फॉर्मूला लगाए हैं टी एन बराबर A plus N minus one into D को लगा करके भी एन का मान निकाल सकते हैं। ए पता है, टी एन पता है, डिफरेंस पता है, तो फिर आराम से हम लोग एन का मान भी निकाल सकते हैं। आगे चलिए, यहाँ देखिए बोला यह गया है अनुक्रम में पहले दस संख्याओं का योग क्या होगा। अब यहाँ पे आप बताइए कि पहला पद क्या होगा। आप बोलोगे सर माइनस तीन, पहला पद, डिफरेंस कितना का है, डिफरेंस कैसे निकाले, अगले पद में से पिछले पद को घटा करके, तो दूसरा में से पहला पद घटाइए, तो दूसरा पद है माइनस आठ, इसमें से घटाएंगे हम पहला पद माइनस तीन। यहाँ देखिए क्या होगा, माइनस आठ माइनस माइनस प्लस, तो माइनस आठ प्लस तीन क्या हो जाएगा, माइनस का पाँच हो जाएगा। भाई माइनस आठ और माइनस माइनस प्लस है तो प्लस तीन, एक प्लस में एक माइनस में तो घटाते हैं चिन्ह बड़का का, तो आठ में से तीन घटाएंगे पाँच, चिन्ह बड़का का यानी कि माइनस पाँच हो जाएगा। देखिए ना, माइनस तीन में माइनस पाँच जोड़ेंगे माइनस आठ, माइनस आठ में माइनस पाँच जोड़ेंगे माइनस तेरह, माइनस तेरह में माइनस पाँच जोड़ेंगे माइनस अट्ठारह। देख के पता चल रहा था कि डिफरेंस माइनस पाँच का है। क्या बताना है, दस संख्याओं का योग। हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में, दस संख्याओं का योग। तो हम क्या करेंगे देखिएगा, सम ऑफ, हमें बताना है इस क्वेश्चन में दस टर्म, दस पदों का योग। तो सम ऑफ एन टर्म क्या होता है सर, यह होता है एन बाई टू। जब भी एन पदों का योग निकालना होगा तो सबसे पहले N by two into two A plus N minus one into D, यही तो है। जब योग निकालना होगा तो यह फॉर्मूला। अब एन बाई टू करिए, सबसे पहले आप बताइए कितने पदों का योग आपको चाहिए। क्वेश्चन में एन का वैल्यू क्या दे रखा है, एन का वैल्यू दे रखा है दस, तो एन के जगह दस, दस बट्टा दो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा।
यहाँ पे जब एन के जगह आप दस रखिएगा तो दस बट्टा दो पाँच तो होगा ही। इंटू आगे देखिए टू ए तो ए का मान कितना है? माइनस तीन। माइनस तीन में दो से गुना करेंगे, माइनस छः यहाँ पे हो जाएगा। आगे चलिए प्लस एन माइनस वन तो एन का वैल्यू दस है, दस माइनस एक कितना हो जाएगा? नौ हो जाएगा। इंटू डिफरेंस डिफरेंस कितना का है? माइनस पाँच का तो माइनस पाँच रखिए। इसका जो वैल्यू है उसको अपने जगह पे रहने दीजिए। दस में दो से गुना करेंगे क्या हो जाएगा? यह आपका पाँच होगा। ब्रैकेट का मतलब गुना, इसका कैलकुलेशन करिए। नौ गुने माइनस पाँच माइनस पैंतालीस, देखिए तो माइनस छः प्लस माइनस माइनस ही उधर हो जाएगा तो नौ पंचे पैंतालीस, माइनस पैंतालीस में माइनस छः जोड़ेंगे, माइनस इक्यावन, कितना हो जाएगा? माइनस इक्यावन। और इक्यावन गुने पाँच, दो सौ पचपन, माइनस है तो माइनस तो माइनस का दो सौ पचपन आपके क्वेश्चन का आंसर होगा, माइनस दो सौ पचपन। फॉर्मूला लगा करके अपने क्वेश्चन का आंसर हमें यहाँ पे बता देना है। N by two into two A plus N minus one into D. और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि जो डिफरेंस है वह क्या है आपका नेगेटिव है, तो डिफरेंस नेगेटिव ही हो सकता है, कोई दिक्कत इससे नहीं है। इस क्वेश्चन में देखिए क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर छः में क्या था आपका? क्वेश्चन नंबर छः में अंतिम पद नहीं पता है, तो हम फॉर्मूला लगाए N by two into two A plus N minus one into D. इस क्वेश्चन में देख लीजिए, हमें योग ही निकालना है और समानांतर श्रेणी ही है। कैसे पता चला? देखिए पहला पद क्या है आपका? पहला पद है छः, ठीक है। आगे चलिए, डिफरेंस कितना का है सर? डिफरेंस छः पाँच ग्यारह पाँच सोलह पाँच का है। और अंतिम पद, अंतिम पद को एल से डिनोट कर लेते हैं। अंतिम पद कितना है? लास्ट टर्म इकहत्तर है। तो पहला पद पता है, अंतिम पद पता है, पहला पद भी पता है और अंतिम पद भी पता है और डिफरेंस भी पता है, और इसका योग निकालना है चूंकि प्लस दिया हुआ है। तो आप बताइए कि सम ऑफ एन टर्म क्या होता है? सम ऑफ एन टर्म होता है N by two into first plus last यानी ए प्लस एल। ऐसा कब होता है? जब पहला और अंतिम पद पता हो। आप बोलिएगा N by two into two A plus N minus one into D का प्रयोग क्यों नहीं किए? इसलिए नहीं किए क्योंकि लास्ट टर्म इस बार पहले से पता है। तो जब लास्ट टर्म पता हो तो सिर्फ इतना कैलकुलेशन। तो एन बाई टू तो एन के जगह छः, छः बट्टा दो कितना हो जाएगा? तीन, ब्रैकेट का मतलब गुना। देखिए इजी हो गया, एन के जगह छः तो छः बट्टा दो तीन हो गया। फर्स्ट प्लस लास्ट, तो पहला पद क्या है आपका? पहला पद आपका, पहला पद यहाँ पे क्या है आपका? पाँच है, पहला पद छः है और अंतिम पद क्या है? इकहत्तर। तो इकहत्तर और छः कितना हो जाएगा आपका? सतहत्तर हो जाएगा। यही तो होगा, कुछ गलत तो नहीं कर रहे हैं ना? अच्छा, एन का वैल्यू तो पता ही नहीं है, रुक जाइए। यहाँ देखिए, अब इस क्वेश्चन में क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले एन का वैल्यू निकालेंगे, चूंकि एन तो हमें पता है नहीं। अब एन कैसे निकालोगे आप, गौर से देखिएगा, एन कैसे निकालोगे आप? तो एन निकालने का अभी तरीका बताए हैं, जब पहला और अंतिम पद पता हो तो लास्ट यानी कि इकहत्तर माइनस फर्स्ट यानी कि छः बट्टा डिफरेंस कितना का चल रहा है? पाँच का, और प्लस वन करिए, इससे एन का मान निकल जाएगा। तो इकहत्तर में से छः घटाएंगे कितना होगा? पैंसठ, पैंसठ बट्टा पाँच तेरह, तेरह और एक कितना? चौदह। तो एन का वैल्यू आपका चौदह होगा।
अब एन का वैल्यू चौदह तो चौदह बट्टा दो यहाँ हो जाएगा सात और इंटू ए प्लस ए यानी फ़र्स्ट छः लास्ट इकहत्तर इकहत्तर और छः सतहत्तर। सतहत्तर गुणे सात सात सत्ते उनचास, नौ हासिल चार, सात सत्ते उनचास और चार, तिरपन यानी पाँच सौ उनचालीस। आंसर विकल्प ए हो जाएगा। क्लियर? ठीक है? देखिए, इसका भी एक एग्जाम्पल हम लोग कर लिए कि अगर अंतिम पद पता है, हम एन निकाल लेंगे। एन कैसे निकालेंगे? एन निकालने का तरीका, जब भी पहला पद और आखिर का पद आपको पता हो तो एन निकालने का यह फॉर्मूला है। बहुत बेसिक सा फॉर्मूला है, बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट माइनस फ़र्स्ट बटा डिफरेंस प्लस वन। और जहाँ भी पदों का संख्या निकालना होगा यह फॉर्मूला लगा दीजिए। जैसे मान लीजिए आपको यह पता करना है कि दस, ग्यारह, बारह अप टू उनचास तक में कितना पद है, तो कुछ मत करिए, लिखिए लास्ट माइनस फ़र्स्ट, तो उनचास में से घटा लीजिए दस, नीचे में रहेगा डिफरेंस दस, ग्यारह, बारह, एक का डिफरेंस प्लस वन कर लीजिए। उनचास में से एक घटाइए कितना होगा, उनचालीस बट्टा एक, उनचालीस और एक कितना, चालीस, इसमें चालीस पद हो जाएगा। कितना पद है इसमें, चालीस पद। अगर हम आपसे कहें कि चालीस है, पैंतालीस है, ठीक है, इसके बाद इसी तरह से पचास है और आगे जो है हमारे पास एक सौ पिछहत्तर है, कितना पद है इसमें, जैसे एक दो तीन अप टू कितना पद, तो आप क्या लिखिएगा, सबसे पहले लास्ट यानी एक सौ पचहत्तर माइनस फ़र्स्ट यानी कि चालीस, नीचे में डिफरेंस चालीस पैंतालीस पचास पाँच का प्लस वन करना मत भूलिएगा। एक सौ पचहत्तर में से चालीस घटाइएगा कितना हो जाएगा यह आपका एक सौ पैंतीस, पाँच से भाग करिए, पाँच दूना दस, तीन बचेगा, पाँच सत्ते पैंतीस, सत्ताईस और एक कितना हो गया, अट्ठाईस पद हो गया। तो जब भी पदों का संख्या निकालना होगा तो यह बहुत बेहतर तरीका है, लास्ट माइनस फ़र्स्ट बट्टा डिफरेंस प्लस वन। तो यहाँ भी हमें पदों की संख्या बताना है कि इसमें कितना पद है, जितना पद होगा वही इनका मान होगा। तो लास्ट माइनस फ़र्स्ट बटा डिफरेंस प्लस वन, चौदह इनका मान हो गया, सम ऑफ़ एन टर्म यहाँ पे हम लोग निकाल लिए। तो एपी को आप देख चुके हैं बहुत अच्छे तरीके से। अब बात हम लोग करने वाले हैं जीपी का, और जीपी के अंदर हमने आपको बताया था कि जब भी एनवा टर्म निकालना होगा तो आप यहाँ फॉर्मूला लगाइएगा A into R to the power N minus one. इस क्वेश्चन को जरा गौर से देखिए, देखिए सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस, दोगुना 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 हो रहा है, मतलब जीपी में है। पहला पद आप बता दीजिए क्या होगा सर, पहला पद यहाँ पे सोलह होगा, इसमें क्या दिक्कत है? आप बताइए यहाँ पे कि आर यानी कि सार्व अंतर क्या होगा, अगले पद में पिछला से भाग करिए, बत्तीस बट्टा सोलह कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। कैसे इसको निकाले हैं, इसको निकाले हैं अगले पद में पिछले पद से भाग करके, बत्तीस बट्टा बत्तीस बट्टा कितना किए, बत्तीस बट्टा सोलह, इससे निकला है आपका सार्व अंतर। चौंसठ बट्टा बत्तीस करके भी आप सार्व अंतर निकाल सकते हैं। यहाँ सार्व सार्व अनुपात होता है, क्या होता है आपका इसमें, आर का मतलब रेशियो होता है, तो यहाँ सार्व अनुपात निकालते हैं और एपी में क्या निकालते हैं, सार्व अंतर, इस वजह से वहाँ डिफरेंस बोलते हैं। तो वहाँ डिफरेंस बोलेंगे और यहाँ पे क्या बोलेंगे, रेशियो बोलेंगे, और रेशियो का मतलब होगा पहले पद अगले पद में पिछले पद से भाग। आगे हमें क्या बताना है इसमें, हमें इस क्वेश्चन में बताना है
ग्यारहवां अंक क्या होगा? तो एन का वैल्यू क्या हो जाएगा? ग्यारह। जो भी पद पूछे आपसे एन का वैल्यू तो वही होगा, ग्यारहवां पद। लगाइए इस फॉर्मूला को। सबसे पहले देखिए ए तो ए के जगह क्या लेंगे हम? सोलह इंटू are के जगह, आर का मान क्या है हमारे पास? दो। और एन माइनस वन तो एन के जगह ग्यारह तो यहाँ लिखेंगे ग्यारह माइनस एक यानी कि दस। एन माइनस वन तो एन के जगह ग्यारह ग्यारह माइनस एक दस। अब दो का पावर दस कितना होता है? दो दूना चार आठ सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस दो सौ छप्पन पाँच सौ बारह दस सौ चौबीस। दस सौ चौबीस होता है। तो यह वैल्यू क्या हो जाएगा आपका? सोलह गुने दस सौ चौबीस। तो सोलह में दस सौ चौबीस से गुना कर लीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। सोलह करिए, सोलह चौके चौंसठ, चार हासिल छः, सोलह दूना बत्तीस और छः अड़तीस आठ हासिल तीन, सोलह ढाई एक सौ साठ और तीन एक सौ तिरसठ, यानी एक सौ तिरसठ चौरासी यही आपका आंसर, एक सौ तिरसठ चौरासी विकल्प बी यहाँ पे राइट आंसर आपका बन रहा है। एनवा टर्म निकालने के लिए formula A into R to the power N minus one हो जाए। बढ़िए अगले क्वेश्चन में। किसी गुणोत्तर श्रेणी का पहला पद दो है। भाई पहला पद यानी ए का मान क्या है आपका? दो है। और देखिए क्या बोला है, सार्व अनुपात तीन है यानी कि रेशियो यहाँ पे तीन है, दे रखा है। उस श्रेणी का पांचवा पद क्या होगा यानी एन का वैल्यू क्या है इस क्वेश्चन में? पाँच है। तो आप बताइए पांचवा पद यानी कि पांचवा टर्म क्या होगा? तो सबसे पहले लिखेंगे ए इंटू are का पावर एन माइनस वन, तो एन के जगह पाँच, पाँच माइनस एक चार, तीन का पावर चार कितना? इक्यासी, इक्यासी दूना हो जाएगा आपका एक सौ बासठ, तो एक सौ बासठ आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर। पांचवा पद है ना, तो एन के जगह क्या रखेंगे? पाँच माइनस एक यानी कि चार, तो तीन का पावर चार कितना? तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी गुने दो एक सौ बासठ आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़िए, बोला है दी गई श्रेणी में पदों की संख्या बताइए। आप इस श्रेणी का पहला पद बताइए। सर पहला पद ए का मान कितना है? चार है। और यहाँ पे अंतिम पद यानी कि एनवा टर्म बताइए क्या है? सर एनवा टर्म जो है वह 512 है। अंतिम पद यानी एंथ टर्म जो है वह दे रखा है 512, ठीक है। अब क्या करेंगे, हमें क्या बताना है श्रेणी में पदों की संख्या यानी एन का वैल्यू इस क्वेश्चन में बताना है। आर पता है ना, सार्व अनुपात पता है, आठ बट्टा चार दो, तो सार्व अनुपात दो है। हमें क्या बताना है कि एन का वैल्यू इस क्वेश्चन में क्या होगा और यह किसमें है, जीपी में है। यह बताने की आवश्यकता नहीं है, दो गुना हो रहा है। फॉर्मूला क्या होता है एक बार बताइएगा एनवा टर्म निकालने का। टी एन बराबर A into R to the power N minus one होता है। लगाइए फॉर्मूला। एनवा टर्म तो आपको पता है, निकालना नहीं है, क्या है 512 दे रखा है। उसके बाद लिखिए ए, तो ए के जगह चार into R to the power N minus one, तो आर के जगह दो और दो का power N minus one, N का वैल्यू पता है नहीं तो एन को अपने जगह फिर रहने दीजिए। चार इधर गुना में इधर आएगा तो भाग में तो चार से इसको काट लेते हैं, चार एकम चार हो जाएगा, कितना होगा ये आपका चार एकम चार, एक बचेगा, चार दूना आठ, चार अठे बत्तीस, एक सौ अट्ठाईस। तो इधर आपका एक सौ अट्ठाईस है तो एक सौ अट्ठाईस को क्या लिख सकते हैं? दो का पावर, क्योंकि इधर बेस दो के रूप में इस वजह से। तो दो दूना चार, आठ, सोलह, बत्तीस, चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस, दो का पावर सात लिख सकते हैं। दो का पावर सात बराबर इधर क्या होगा? दो का पावर एन माइनस वन। दोनों तरफ़ बेस सेम, बेस से बेस काट दीजिए। सात बराबर एन माइनस वन है तो एन का मान बताइए, माइनस वन इधर आके सात में जुटेगा, कितना हो जाएगा? आठ। यही वैल्यू आपका एन का हो जाएगा। ठीक है, तो देखना होता है हमें कि डाटा दिया क्या है। एनवा टर्म या तो दे दे या एनवा टर्म पूछिए, दोनों के लिए फॉर्मूला क्या लगाते हैं? टी एन बराबर A into R to the power N minus one. आगे बढ़िए, दी गई गुणोत्तर श्रेणी का पांचवा पद बताइए। ये पांचवा पद बताना है तो क्या लिखेंगे? पांचवा पद यानी कि टी फाइव बताना है, तो सबसे पहले ए, तो ए के जगह तीन इंटू आर, कितना गुना वृद्धि हो रहा है? दो गुना, तो दो, और एन माइनस वन तो पाँच माइनस एक कितना हो जाएगा? चार, दो का पावर चार, सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, कोई दिक्कत नहीं, फटाफट से अपना आंसर हम लोग निकाल लिए। ए इंटू आर, तो आर का मान दो दिख, दिख रहा है, पांचवा पद तो एन का मान पाँच हो जाएगा, पाँच माइनस एक चार, दो का पावर चार सोलह गुना तीन अड़तालीस, आंसर यहाँ पे हो जाएगा। आगे देखिए, समानांतर माध्य और गुणोत्तर माध्य। समानांतर माध्य को हम लोग बोलते हैं अर्थमेटिकल मीन, और इसको हम लोग ए एम से डिनोट करते हैं। ज़्यादातर आपको ए एम ही लिखा हुआ मिलेगा। समानांतर श्रेणी नहीं है, क्या निकालना इस पर? समानांतर माध्य। माध्य दरअसल क्या होता है? औसत होता है, ठीक है। तो जब भी औसत निकालना होगा तो आप बताइए कि अगर दो संख्या का औसत निकालना होगा तो हम क्या करेंगे? सर दोनों को जोड़ करके दो से भाग, यानी A plus B by two करेंगे, ठीक है। अगर तीन नंबर का औसत निकालना होगा तो A plus B plus C by three करेंगे। चार नंबर का तो A plus B plus C plus D बट्टा क्या कर लेंगे? चार कर लेंगे। और चूंकि यह आपका समानांतर माध्य है, यानी एक समान अंतर होता है, तो अगर इन पदों का भी, यानी फर्स्ट पद पता है और लास्ट पद पता है, तो first plus last by two से भी आप समानांतर माध्य निकाल सकते हैं। जैसे बहुत सारे पद है किसी श्रेणी में, अगर दो ही पद है तो दोनों को जोड़ करके दो से भाग कर लीजिए, निकल जाएगा। लेकिन अगर अनंत पद है और वहाँ समानांतर माध्य निकालना होगा तो केवल पहला और अंतिम को जोड़ करके दो से भाग कर लीजिएगा, समानांतर माध्य निकल जाएगा, औसत भी निकल जाएगा, ठीक है। जो फॉर्मूला औसत का वही समानांतर माध्य का। लेकिन अगर हम बात करते हैं गुणोत्तर माध्य का, जिसको हम लोग किससे दर्शाते हैं? गुणोत्तर माध्य को हम लोग दर्शाते हैं जीएम से, ज्योमेट्रिकल मीन इसको बोलते हैं। ज्योमेट्रिकल मीन यानी कि गुणोत्तर माध्य अगर निकालना होगा तो इसका तरीका क्या कहता है कि अगर जीएम निकालना हो दो नंबर का ए और बी का, तो हम लिखेंगे रूट अंडर ए गुना बी।
तो इस बात को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ए बी का पावर एक बट्टा दो, किसी भी नंबर का पावर एक बट्टा दो यानी कि उसका रूट ही होगा। अगर तीन नंबर है ए बी सी, इसका निकालना है गुणोत्तर माध्य, तो ए गुने बी गुने सी, तीन नंबर तो इसका पावर एक बट्टा तीन यानी इसका घनमूल करेंगे। अगर मान लीजिए चार नंबर है तो ए गुने बी गुने सी गुने डी, चारों नंबर को जोड़ करके इसका पावर एक बट्टा चार कर लेंगे, यानी हर चार सेम नंबर में से एक नंबर निकालेंगे। और अगर एन नंबर है इस प्रकार से ए गुने बी गुने सी गुने डी गुने डॉट डॉट डॉट, अगर एन नंबर है तो इसका पावर भी क्या होगा, एक बट्टा एन होगा, यानी जितना नंबर पावर उतना कर लेना है। दो संख्या तो दोनों को गुना करके पावर एक बट्टा दो, तीन संख्या तो तीनों को गुना करके पावर एक बट्टा तीन, चार संख्या तो चारों को गुना करके पावर एक बट्टा चार, एन संख्या तो सभी संख्या को गुना करके पावर एक बट्टा एन। तो सबसे ज़्यादा यहाँ दो नंबर वाला पूछा जाता है। तो अगर दो संख्या का समानांतर माध्य निकालना होगा तो दोनों को जोड़ करके दो से भाग, और गुणोत्तर माध्य तो दोनों को गुना करके उसका रूट करेंगे। तो यहाँ बोला है कि समानांतर दो संख्याओं का समानांतर माध्य सात है और गुणोत्तर माध्य इतना है, तो संख्या बताइए। तो ऐसा नंबर चुनिए, ऐसा दो नंबर चुनिए जिसका समानांतर माध्य सात होगा, तो इसका होगा पाँच चार नौ बट्टा दो, नहीं साढ़े चार होगा। इसका समानांतर माध्य ग्यारह होगा, इसका चार दस चौदह बट्टा दो सात, यही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए आठ पाँच तेरह बट्टा दो, यानी इससे ही पकड़ में आ गया। अगर मान लीजिए समानांतर माध्य सात देने वाला यही तो ऑप्शन है, दोनों को जोड़ करके दो से भाग चौदह बट्टा दो सात, इसका तो चार दशमलव पाँच आएगा, उसका क्या आएगा ग्यारह, इसका तेरह बट्टा दो आ जाएगा। तो समानांतर सात माध्य सात देने वाला यही दो नंबर है। अगर दो नंबर ऐसा होता जो समानांतर माध्य सात दे रहा होता तो फिर हम क्या करते, फिर हम कैसे चेक करते, उसका गुणोत्तर माध्य भी निकाल के देखते, जिसका समानांतर सात और गुणोत्तर इतना आ जाता, वही ऑप्शन हमारा आंसर हो जाता। आगे चलिए अगले क्वेश्चन में देखिए, सात है, फिर है आपका सात का स्क्वायर, फिर सात का क्यूब है, यहाँ सात है इसका मतलब सात का पावर एक होगा, और अंतिम में क्या है सात का पावर एन है, इसका गुणोत्तर माध्य बताना है। तो गुणोत्तर माध्य निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे, तो हम कुछ इस प्रकार से निकालेंगे। सात का पावर, यहाँ देखिए सात का पावर एक गुना सात का पावर दो गुना सात का पावर तीन, अप टू कहाँ तक है, अप टू यह आपका सात का पावर जो है वह एन तक है, तो सात का पावर हम एन लिख दिए। क्लियर। चलिए, और चूंकि इसका गुणोत्तर माध्य निकालना है तो हम पावर इसका क्या कर लेंगे, पावर हम इसका एक बट्टा एन कर लेंगे, यही क्या हो जाएगा, यही इसका गुणोत्तर माध्य हो जाएगा। बाकी कैलकुलेशन है करिए, बेस सेम है गुना में तो पावर जुड़ता है, तो सात का पावर क्या होगा, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस कहाँ तक, एन तक, यही तो होगा। और इसका होल पावर क्या आ जाएगा आपका, एक बट्टा एन आ जाएगा। यहाँ देखिए सात को अपने जगह पे रहने दीजिए, एक से लेकर के एन तक के संख्याओं का योग क्या होता है, n into n plus one by two होता है, होता है n into n plus one by two. क्या हो गया, एक से लेकर के एन तक के संख्याओं का गुना और इसका पावर एक बट्टा एन। एक बात आप सबको अच्छे से पता है, पावर के ऊपर पावर ब्रैकेट लगाए तो पावर का आपस में गुना, तो जब इन दोनों का आपस में गुना होगा तो इससे यह कट जाएगा, क्योंकि यहाँ एन ऊपर है और यहाँ चलिए देखिएगा, इधर क्या है आपका? एन नीचे है तो एन से एन कैंसिल। अब हमारे पास क्या बचा? सात का पावर एन प्लस वन गुना एक, एन प्लस वन ऊपर में और नीचे में कितना? नीचे में दो। तो सात का power n plus one by two, तो सात का power n plus one by two विकल्प ए आंसर। यहाँ पे सात का power n minus one by two, यह हमारा आंसर नहीं हुआ। क्या होगा? सात का power n plus one by two. एक से लेकर के एन तक की संख्याओं को जोड़िए ना, कितना आ जाएगा? N into n plus one by two. एक से लेकर के एन तक की संख्याओं का एक फॉर्मूला होता है। अब दोनों पावर है आपस में गुना करेंगे तो जब इससे इसमें गुना करेंगे तो इससे यह कटेगा ना, बाकी का आपस में गुना तो एन प्लस वन से एक में गुना तो एन प्लस वन, नीचे में दो है तो दो, तो सात का power n plus one by two यहाँ पे हमारा आंसर बनता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग एपी और जीपी के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे उसको कंप्लीट कर लिए हैं। इस वीडियो में इतना ही, और जैसा कि हमने आपको बताया कि इसका पीडीएफ जरूर डाउनलोड करिएगा, पीडीएफ मिलेगा आपको Maths Vatika टेलीग्राम के ऊपर। तो मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कुछ और नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you, जय हिंद।